Good evening students, lesson nine rainbow book का आज हमारा जो लेसन लिया हमने वो है a walk through the fire और इट मीन्स है आग में से होके गुजरना और एडी SMITH के द्वारा ये राइट है। यहाँ लेसन में आपको समरी बताई जाएगी, इसकी कंप्लीट लेसन आपको बुक से ही देखना पड़ेगा। तो इसकी समरी में जो सब टोटल बातें हैं इतनी इंपॉर्टेंट कि जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस के चांसेस होते हैं जिनके आने वाले, तो ये आपके ज़्यादा समझ में आने वाली बात है। यहाँ पर सबसे पहले मैं बताऊँ, the first meeting between the lesson start करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि जो ये लेसन है वो एक सोल्जर की स्टोरी है और जो नरेटर है, जो वर्णन करता, जो सोल्जर, वो अपने बारे में बताएगा कि किस तरह से उसकी मीटिंग कहाँ किस किस आदमी से हुई और तीन तरह के इसके अंदर जो करतब दिखाए गए हैं फीट्स, उनके बारे में ये कहानी है। The first meeting between the narrator and the injured old man took place one evening when he was driving back from Secunderabad to his sapper camp at Begumpet in Hyderabad. Hyderabad में बेगमपेट है जहां सिकंदराबाद भी है और उधर सैपर कैंप यानी सेना का एक कैंप है। आपको बता दूं मैं, यहाँ पर नरेटर वर्णन करता जो इस स्टोरी का वर्णन कर रहा है, कथाकार जो इस स्टोरी को सुना रहा है वो और ये घायल बूढ़ा व्यक्ति, इन दोनों के बीच में जो पहली बैठक हुई थी वो एक शाम को जब वह सिकंदराबाद से हैदराबाद के बेगमपेट में अपने सैपर कैंप यानी सेना वाले कैंप के कैंप में वापस जा रहा था। एट वन प्लेस, एक स्थान पर ही saw something lying on the road in the headlights. वो एक स्थान पर उसने हेडलाइट्स में सड़क पर कुछ पड़ा हुआ देखा हुआ है। It turned out to be an elderly Indian lying still with his cover with his face covered with blood. और ये बाद में उस बुजुर्ग भारतीय में बदल गया जो एक खून से लथपथ था। देखने के बाद पता लगा कि एक बुजुर्ग भारतीय था जो खून से लथपथ था, खून से सना हुआ था। Clearly he was badly beaten assailants invaders by two Anglo Indian youth. स्पष्ट रूप से दो एंग्लो इंडियन मीन्स जो युवा लोग थे, भारतीय युवा लोग थे, उन हमलावरों के द्वारा इसे बुरी तरह से पीटा गया था। यहाँ असेलेंट्स और invader, it means attacker, attacker, assailants और इन्वेडर तीनों का मीन एक ही होता है और वो होता है हमलावर।
The narrator cleaned the blood with his pocket handkerchief. अब नरेटर ने, वर्णनकर्ता ने अपनी जेब से जेब से रुमाल से खून को साफ किया। The injured man thanked him in perfect English और उस घायल आदमी ने उसे एक स्पष्ट इंग्लिश के अंदर अंग्रेजी में धन्यवाद दिया। Narrator gave him a lift in his truck and dropped him at his destination. अब नरेटर ने, वर्णनकर्ता ने उसे ट्रक में लिफ्ट दी और उसे अपने स्थान पर छोड़ दिया। The old man thanked him again. बुजुर्ग व्यक्ति ने उसे फिर से धन्यवाद दिया। He promised to return his washed handkerchief on their next meeting. और उसने वादा किया कि वो उसकी रुमाल को, धुले हुए रुमाल को वापस कर देगा। ऑन their next meeting, अपनी अगली मीटिंग में जब उनकी दोनों की अगली मीटिंग होगी तो वो जो रुमाल थी उसको फिर से वापस कर देगा। And he disappeared into the darkness of the night, और रात के अंधेरे में वो गायब हो गया। The next meeting of the author and the old man took place at the sapper camp at Begumpet after few weeks. लेखक और उस बूढ़े व्यक्ति की अगली मुलाकात कुछ हफ्तों बाद बेगमपेट के सैपर कैंप में हुई, सेना के कैंप में। बेगमपेट जो हैदराबाद के पास है। Professor Rao was the leader of a troop of Indians. यहाँ एक नए शख्स के बारे में बात आ रही है। पहले इतनी देर तो आपने सुना सिर्फ एक नरेटर और उस बुजुर्ग व्यक्ति के बारे में, और अब प्रोफेसर राव जो भारतीय लोगों की मंडली के नेता थे। ट्रूप का मेन है यहाँ पे दल। He visited the sapper camp at Begumpet to perform amazing feats of strength. उसने, उन्होंने ताकत के अद्भुत कारनामे या करतब दिखाने के लिए बेगमपेट स्थित सैपर कैंप का दौरा किया। Perform, to perform amazing feats of strength यानी अद्भुत कारनामे शक्ति के, ताकत के। In his first great feat performance, उनका जो पहला जो करतब था, सबसे बड़ा प्रदर्शन, Professor Rao pressed a 12 feet long iron bar horizontally against his throat. उन्होंने समांतर रूप से एक 12 फीट लंबी, एक 12 फीट लंबी लोहे की छड़ को, लोहे की रॉड को अपने गले के ऊपर दबाया।
He arranged six volunteers each on either side of him. फिर उसने छह छह लोगों को दोनों अपनी तरफ लगाया, जो उसके काम करने वाले थे, उन्होंने व्यवस्था की। He arranged six volunteers each on either side. They pushed the bar with all his might and the iron bar was bent into U shape around his neck. अब उन बारह लोगों ने दोनों तरफ से, छह छह लोगों ने दोनों तरफ से उस आयरन की रोड को, आयरन की सलाख को उनकी गर्दन के ऊपर दबाया और उसे यू शेप के अंदर मोड़ दिया। तो ये इसका यहाँ पर फर्स्ट फीट था, पहला करतब था, एक पहला कारनामा। In his second and unforgettable feat, और जो दूसरा तो था वो कभी न भूला जाने वाला एक ऐसा करतब था, एक ऐसा कारनामा था। Of strength he lay down under a five ton army truck with man crowded into it. उसके बाद वो एक पांच टन सेना के ट्रक के नीचे लेट गया, जिसमें लोगों ने, लोगों की काफी उसके अंदर भीड़ थी उस ट्रक के अंदर। They he chest was placed to एक फ्रॉम ए रैंप। अब उसका सीना है एक रैंप के ऊपर रखा गया। Then the truck was first driven quickly across the professor's chest. फिर शीघ्र ही प्रोफेसर के सीने के पार उस ट्रक को चलाया गया। बिफोर ही परफॉर्म्ड it, उसका ये प्रदर्शन करने से पहले he had signed a document to be responsible of any accident. उसने इस किसी भी दुर्घटना के जिम्मेदार होने के लिए एक दस्तावेज पे साइन किए थे। ओल्ड मैन, नेक्स्ट पैराग्राफ है इसका। Old man was a member of the troupe of Indians visiting the camp for a show of amazing feats of strength. जो बूढ़ा व्यक्ति था वो अद्भुत करतब दिखाने के लिए शिविर में जाने वाले भारतीयों की मंडली का सदस्य था। Old man was a member of the troupe of Indians visiting the camp for a show of amazing feats of strength. बूढ़ा व्यक्ति जो शक्ति के ताकत के अद्भुत कारनामे दिखाने के लिए शिविर में जाने वाले भारतीयों की मंडली का एक सदस्य था। ड्यूरिंग द शो, उस प्रदर्शन के दौरान, the author saw an elderly gentleman digging up a shallow trench ditch. एक बुजुर्ग व्यक्ति ने देखा कि एक उथली हुई खाई को खोदते हुए देखा। लेखक ने देखा कि एक बुजुर्ग सज्जन व्यक्ति को जो एक खाई खोद रहा था। डिच और रेंच ट्रेंच दोनों एक ही word. He then filled it with red hot coals. फिर उसने इस खाई को लाल गरम अंगारों से, लाल कोयलों से भर दिया। He splashed dropped water on his feet. उसने अपने पैरों पे पानी गिराया। When Over the and walked over the coals along the whole length, और जितनी लंबाई पूरी लंबाई पर तक वो इन अंगारों पर चलने लगा। When the author knelt down beside him, जब वो उसके बगल में घुटनों के बल बैठ गया, टू चेक his feet, अपने पैरों की जांच करने के लिए, he felt something thrust into his hand, तो उसने फील किया, महसूस किया कि उसके हाथ में कोई चीज़ ठूंस दी गई है, कोई चीज़ थमा दी गई है। It was the same handkerchief which was used to clean the face of the wounded old man. ये वही रुमाल थी जिसका यूज उस घायल बूढ़े आदमी के चेहरे को साफ करने के लिए किया गया था। It was then the author recognized him, और फिर ये तब हुआ था जब लेखक ने उसे पहचान लिया। Old man told him to walk through the fire, बूढ़े व्यक्ति ने उसे बताया आग में चलने के लिए। He accepted his offer, उसने वो ऑफर स्वीकार कर लिया। But before walking through the fire, लेकिन आग में चलने से पहले, the fire the narrator felt ice cold with fear, जो वर्णन करता था उसने डर के साथ साथ बर्फ जैसी ठंड को भी महसूस किया। नेक्स्ट पैराग्राफ में देखिए आप, ओल्ड मैन टोल्ड हिम, बुजुर्ग व्यक्ति ने उसे बताया, when he put aside his boots, Sahib put aside his fear, कि जब उसने अपने जूते अलग रखे तो साहिब ने उसका डर दूर कर दिया। कि बूढ़े व्यक्ति ने उसे बताया कि जब उसने जूते अलग तरफ रखे तो उसने अपना डर दूर कर दिया। बिफोर क्रॉस द फायर, अग्नि को पार करने से पहले, he told him softly to close his eyes, उसने बड़ी कोमलता से कहा कि अपने आंखें बंद कर ले, and think hard of green fields, और उन हरे भरे खेतों के बारे में सोचे, and the peaceful English countryside, और उन इंग्लैंड के हरे भरे खेतों की तरफ ध्यान केंद्रित किया। शांतिपूर्ण जो इंग्लैंड के हरे भरे खेत थे देहाती गांवों के, उनकी तरफ अपना ध्यान केंद्रित किया, ताकि इसलिए कि उसे उन अंगार, वो अंगारे उसे फील न हो सके। Now he concentrated hard on green fields in England, अब उसका ध्यान जो था एकाग्रता में था जो इंग्लैंड के हरे भरे खेतों की तरफ था। He felt that he was walking along the rock filled road just outside Monmouth near Hendray Park. उसने महसूस किया कि वो हेंड्रे पार्क के पास मॉनमाउथ के ठीक बाहर रॉक फील्ड रोड पर चल रहा था। There were green fields on either side of him, वहां पर हरे भरे खेत थे उसके दोनों तरफ। ये यहाँ इमेजिन कर रहा है ये बंदा। The scene was completely peaceful, जो दृश्य था वो पूर्ण रूप से एकदम शांतिपूर्ण था। It was a lovely feel the warmth of the sun rays through his clothing, और ये एक सुंदर सा दृश्य लग रहा था सूरज की किरणों की गर्मी उसके कपड़ों के माध्यम से।
सूरज की जो किरणें थी उनकी गर्मी उसके कपड़ों के माध्यम से। His mind was wonderfully and completely at rest and never before. अब उसका मन एक आश्चर्यजनक रूप में और पूरी तरह से आराम पे था और वो ऐसा पहले कभी हुआ नहीं उसके साथ। आफ्टर the walk, उसके बाद वो चलने लगा। He felt himself, उसने स्वयं ने महसूस किया। Suddenly go cold as though the sun had disappeared behind the clouds. जैसे ही सूर्य बादलों के पीछे छिपा तो उसने बहुत ज़्यादा ठंड महसूस की। He opened his eyes, उसने अपनी आंखें खोली and found himself standing with his back to the fire trench, और अपने आप को पाया कहाँ पर? उस, उन बादलों के पीछे। उसने ही ओपन्ड his eyes, उसने अपने आप को पाया जो अग्नि की खाई थी उसके पीछे। In this act of fire walking, इस अग्नि पर चलने में, इस अग्नि पर चलने के कार्य में, he felt a mysterious state of mind full of divine peace and joy. उन्होंने एक दिव्य शांति को और आनंद को महसूस किया। The author describes his experience, लेखक यहाँ वर्णन करता है अपने अनुभव को। And then performing the walk through the fire, और फिर उस आग में से होकर के गुजरने का कार्य करता है। एज इनक्रेडिबल, जो अविश्वसनीय है, जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। Because, क्योंकि he walked through the fire without any harm, वो बिना किसी नुकसान के, बिना किसी नुकसान के उस आग में से होकर के चला। He walked the whole length of the trench, वो उस खाई के पूरी लंबाई तक चलने लगा। And back without any burn mark left by the fire on his body, और उसके शरीर पर एक भी निशान नहीं हुआ, एक भी जला हुआ निशान नहीं हुआ। समर डे ही कुड, गर्मी का दिन था और वो जितना कर सकता था। नेक्स्ट पैरा है यहाँ एंड की लाइन्स है, he never saw the fire walker again, और उन्होंने उस फायर वॉकर को फिर कभी नहीं देखा। The author try to find old man again but he didn't find him. लेखक ने उस बूढ़े व्यक्ति को फिर से खोजने की कोशिश की लेकिन वो उसको नहीं मिला। ये यहाँ एक सोल्जर की स्टोरी, इसमें सोल्जर ने शुरू शुरू में जो एक सेना के अंदर था, इसने अपने खुद के कपड़ों के बारे में एक जो पजामा था इसका और कुछ चीज़ें ऐसी थी जिनको ये संभाल के रखा हुआ था और काफ़ी वर्षों बाद इसने संभाली थी। यहाँ तीन फीट्स के बारे में बताया गया है, जो थ्री फीट्स जो कारनामे थे। पहला जो फीट्स था, फीट था, वो कारनामा वो था एक रोड को अपने गले के ऊपर मोड़ना यू शेप के अंदर। सेकंड फीट आए यहाँ पर एक ट्रक को अपने सीने के पार चलाना टायर के नीचे से। और थर्ड जो फीट आया वो है एक खाई में से, अंगारों की खाई में से, आग में से होकर के गुजरना। तो ये एक समरी में है, समरी के थ्रू है लेसन और आप इसे समझ सकते हैं अच्छे से। अगर फिर भी नहीं समझ में आए आपके ये लेसन तो हम आपको ये ऑफलाइन क्लास में और समझा देंगे। So thank you.